नमस्कार साथियों, कल्याणी आईएएस अकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। पिछले लेक्चर में हमने लेंस द्वारा प्रतिबिंब निर्माण को बहुत ही अच्छे से पढ़ा एवं समझा था। इस लेक्चर में हम विद्युत को बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे एवं समझेंगे। तो शुरू करते हैं विद्युत से। विद्युत वह ऊर्जा है जिसके कारण पदार्थ में हल्की वस्तुओं को आकर्षित करने का गुण उत्पन्न हो जाता है। उदाहरण के लिए, जब कांच की छड़ को रेशम के साथ रगड़ा जाता है तो इससे इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान होता है। कांच की छड़ से इलेक्ट्रॉन निकलकर रेशम में प्रवेश कर जाते हैं, जिससे कांच की छड़ धनावेशित हो जाती है और रेशम ऋणावेशित हो जाती है। परिणाम स्वरूप कांच के या कांच की छड़ में हल्की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण उत्पन्न हो जाता है और यही क्या होगी, कांच की छड़ की विद्युत ऊर्जा होगी। तो स्पष्ट रूप से कहा जा सकता है कि विद्युत वह ऊर्जा है जिसके कारण पदार्थ में हल्की वस्तुओं को आकर्षित करने का गुण उत्पन्न हो जाता है। साथ ही भौतिकी की वह शाखा जिसमें विद्युतीय गुणों का अध्ययन किया जाता है उसको क्या कहा जाता है, उसको विद्युत की कहा जाता है, राइट। और विद्युत की की दो शाखाएं होती हैं, राइट। एक हो जाएगा यहाँ पर स्थिर विद्युत की, राइट, स्थिर विद्युत की, और दूसरा हो जाएगा यहाँ पर गतिक विद्युत की। तो इन दोनों में क्या अंतर होता है वो समझते हैं। देखिए, विद्युत की की वह शाखा, राइट, विद्युत की की वह शाखा जिसमें स्थिर अवस्था वाले, राइट, जिसमें स्थिर अवस्था वाले आवेशों का अध्ययन किया जाता है उससे क्या कहा जाता है, स्थिर विद्युत की कहा जाता है। और विद्युत की की वह शाखा जिसमें गतिक अवस्था वाले, गतिक अवस्था वाले आवेशों का अध्ययन किया जाता है, राइट। तो विद्युत की की वह शाखा जिसमें स्थिर अवस्था वाले आवेशों का अध्ययन किया जाए वह स्थिर विद्युत की कहलाएगी, और वह विद्युत की की वह शाखा जिसमें गतिक अवस्था वाले आवेशों का अध्ययन किया जाता है उसको क्या कहा जाता है, गतिक विद्युत की कहा जाता है। अब विद्युत की को समझने के लिए हमें आवेश को समझना बहुत ही जरूरी है। तो शुरुआत में जो जितनी भी बेसिक शब्दावली है उसको हम पढ़ते चलेंगे, और साथ ही साथ परीक्षा में जो तीन नंबर के या पाँच नंबर के या ग्यारह नंबर के प्रश्न पूछे जाने की संभावना होगी उन टॉपिक को भी हम भली भांति समझते चलेंगे। तो अब समझते हैं हम यहाँ पर विद्युत आवेश या इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है। देखिए, किसी भी पदार्थ का या द्रव्य का, तो द्रव्य का या पदार्थ का वह भौतिक गुण जिसके कारण वह पदार्थ या द्रव्य किसी विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में बल का अनुभव होता है या जिस पर बल का अनुभव होता है उसे ही क्या कहा जाता है, आवेश कहा जाता है। तो द्रव्य का वह भौतिक गुण जिसके कारण किसी विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में उस पर बल का अनुभव होता है उसे ही क्या कहा जाता है, विद्युत आवेश या इलेक्ट्रिक चार्ज कहा जाता है। और जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है ये किसी भी पदार्थ के मूल कणों के द्वारा धारण किया जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पर आपको पता होगा कि प्रत्येक वस्तु अणुओं से मिलकर बनी होती है, अणु परमाणु से मिलकर बने होते हैं और परमाणु के तीन मूल कण माने जाते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो यहाँ पर जो आवेश है वो द्रव्य के मूलभूत कणों द्वारा धारण किया जाता है। और ये जो आवेश है ये दो प्रकार का होता है, एक हो जाएगा धनावेश और दूसरा हो जाएगा ऋणावेश। यदि दोनों आवेश, यदि दोनों आवेश धनावेश हैं तो ये एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। तो समान प्रकार के आवेश परस्पर क्या होते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। वहीं विपरीत आवेश अर्थात एक धनात्मक आवेश एक ऋणात्मक आवेश, या एक ऋणात्मक आवेश दूसरा धनात्मक आवेश, तो दो विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और दो समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। और जो आवेश का गुण है वो किसी भी परमाणु के मूलभूत कणों के द्वारा धारण किया जाता है। अब यदि आवेश की आवेश जो राशि है उसकी बात करें तो ये कैसी है, सदिश राशि है। साथ ही इसका जो एसआई मात्रक है वो क्या होता है, कूलाम्ब होता है, जिसको हम किससे, सी से प्रदर्शित करते हैं। तो ये यहाँ पर हमने समझा आवेश के बारे में। अब जो आवेश है वो दो प्रकार का होता है, एक हो जाएगा यहाँ पर धनावेश जिसको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉनों की कमी, और दूसरा हो जाएगा ऋणावेश जिसको कहा जाता है इलेक्ट्रॉनों की अधिकता। तो जैसे कि मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया था कि जब कांच की छड़ को रेशम के साथ में रगड़ा जाता है तो इससे इलेक्ट्रॉनों का क्या होता है, आदान प्रदान होता है, और कांच की छड़ से इलेक्ट्रॉन निकलकर किसमें, रेशम में प्रवेश कर जाते हैं। तो चूंकि कांच की छड़ में इलेक्ट्रॉनों की क्या होती है, कमी होती है, तो जहां पर इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी उस पर धनावेश आ जाएगा। साथ ही रेशम में इलेक्ट्रॉन प्रवेशित हुए हैं, इसलिए इलेक्ट्रॉनों में आवेश की अधिकता है और इसे ही सॉरी इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, तो जहां पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगी वहां ऋणावेश आ जाएगा और जहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी होगी वहां पर क्या आएगा, धनावेश आएगा। तो जब हम कांच की छड़ को रेशम से रगड़ते हैं तो कांच की छड़ पर जो आवेश आता है उसको धनावेश कहते हैं और रेशम पर क्या आएगा, ऋणावेश आ जाएगा। साथ ही जब एवोनाइट को, राइट, एवोनाइट की छड़ को किससे, फर से रगड़ते हैं, ये दोनों उदाहरण याद रखें। एवोनाइट की छड़ को फर से रगड़ते हैं तो उसमें एवोनाइट की छड़ में इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है, अर्थात फर से इलेक्ट्रॉन निकलकर किसमें, एवोनाइट की छड़ में प्रवेशित हो जाते हैं, अर्थात जो फर है उसमें इलेक्ट्रॉन की क्या होती है, कमी हो जाती है, इसीलिए फर पर आ जाता है धनावेश और एवोनाइट की छड़ पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता हो जाती है, जिससे एवोनाइट की छड़ पर क्या हो जाता है, ऋण आवेश आ जाता है। अब यदि कोई आवेश है जिस पर ना तो धनावेश है ना ही ऋणावेश है, तो उसे क्या कहा जाता है, उदासीन कहा जाता है, राइट। तो ये हमने यहाँ पर आवेश के बारे में समझा। तो आवेश क्या होता है? आवेश द्रव्य या पदार्थ का वह भौतिक गुण होता है जिसके कारण किसी विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में उस पर बल का अनुभव होता है, उसे ही क्या कहते हैं, आवेश कहते हैं। और यदि ये पाँच नंबर में पूछा जाता है तो सबसे पहले इसकी परिभाषा और फिर इसके गुणों को दर्शाते हुए हम यहाँ तक इसका उत्तर लिख देंगे, राइट। अब हम बात करते हैं विद्युत क्षेत्र की। विद्युत क्षेत्र क्या होता है? देखिए, किसी भी आवेश के चारों ओर, अभी हमने आवेश के बारे में पढ़ा है, तो देखिए किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां पर कोई अन्य आवेश या तो आकर्षित या प्रतिकर्षित बल को महसूस करता है, उसे ही विद्युत क्षेत्र कहा जाता है, राइट। तो किसी विद्युत आवेश के चारों तरफ का वह क्षेत्र जिसमें कोई अन्य आवेश या तो आकर्षण बल का या प्रतिकर्षण बल का अनुभव करता है, उसे ही क्या कहते हैं, विद्युत क्षेत्र कहते हैं। और विद्युत क्षेत्र कैसी राशि है, एक सदिश राशि है। अब चूंकि हमने पढ़ा था कि अगर जैसे अगर एक विद्युत आवेश के चारों ओर, राइट, अगर कोई अन्य आवेश है और दोनों आवेश अगर कैसे होंगे, धनात्मक होंगे, धनावेश होंगे, तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, और यदि दोनों आवेश विपरीत होंगे तो एक दूसरे को क्या करेंगे, आकर्षित करेंगे। और जो विद्युत क्षेत्र है उसको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के द्वारा मापा जाता है। तो अब हम यहाँ पर समझते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो ध्यान रखें यहाँ पर ये सारी शब्दावली तीन नंबर में या पाँच नंबर में प्रश्न पूछी जा सकती है। तो ये तीन नंबर में प्रश्न पूछा जा सकता है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी तीन नंबर में पूछी जा सकती है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है?
देखिए, जैसा कि मैंने बताया था कि विद्युत क्षेत्र का जो मापन है वो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के द्वारा किया जाता है। और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है कि किसी विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल तथा उस परीक्षण आवेश के अनुपात को ही क्या कहा जाता है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहा जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पर हमने यहाँ पर परीक्षण आवेश ले लिया Q0, right, और उस पर लगने वाला जो बल है वो F मान लिया। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता या E बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर F अपॉन क्या हो जाएगा, Q0 हो जाएगा, राइट। तो विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल तथा उस परीक्षण आवेश के अनुपात को ही क्या कहा जाता है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहा जाता है। यह कैसी राशि होती है, सदिश राशि होती है, राइट। अब हम यहाँ पर समझते हैं विद्युत विभव को। विद्युत विभव क्या होता है या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, और ये पांच नंबर में प्रश्न पूछा जाने वाला, पांच नंबर में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। तो विद्युत विभव क्या होता है उसको बहुत अच्छे से हम यहाँ पर समझते हैं। देखिए, किसी चालक का विद्युत विभव उसकी वह विद्युत अवस्था होती है जब उस चालक को अगर हम किसी दूसरे चालक से जोड़ते हैं तो उसमें आवेश प्रवाह की दिशा का निर्धारण होता है। उदाहरण के तौर पर ये एक चालक है और एक ये दूसरा चालक है। अगर मैं इन दोनों चालकों को आपस में क्या कर देता हूँ, जोड़ देता हूँ, तो आवेश का प्रवाह इससे इसमें होगा या इससे इसमें होगा। इसका निर्धारण किससे होता है, विद्युत विभव का होता है, राइट। तो सीधी सी बात है, अगर हम जैसे देखते हैं, जैसे हम द्रव द्रव की अगर अवस्थाओं को समझते हैं तो जैसे क्या होता है, गुरुत्व की वजह से जहां पर भी, राइट, गुरुत्व की वजह से पानी जहां पर भी क्या होता है, ऊपर की ओर होता है, तो वो हमेशा गुरुत्वीय गुण के कारण क्या होता है, नीचे की ओर बहता है। वही का वही जो गुण है वो विद्युत विभव प्रदर्शित करता है, राइट। तो विद्युत विभव चालक का वह गुण होता है जिसके कारण, या चालक की वह विद्युत अवस्था होती है जिसके कारण जब किसी एक चालक को किसी दूसरे चालक से जोड़ते हैं तो इससे विद्युत प्रवाह की दिशा का क्या होता है, निर्धारण होता है। तो ये तो आपने यहाँ पर विद्युत आवेश का महत्व समझा। अब अगर हमसे प्रश्न पूछे कि विद्युत आवेश होता क्या है, तो सीधी सी बात है, एकांक धनावेश को, एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे ही क्या कहा जाता है, विद्युत विभव कहा जाता है, राइट। तो तीन नंबर में ये पर जो है हमको पूरी की पूरी डेफिनेशन लिखनी है कि एकांक धनावेश को विद्युत क्षेत्र में, राइट, एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे ही क्या कहा जाता है, विद्युत विभव कहते हैं। इसका महत्व क्या होता है, तो महत्व हम कह सकते हैं कि विद्युत, विद्युत विभव चालक का वह विद्युत अवस्था है जो उसे किसी अन्य चालक से जोड़ने पर उसमें आवेश प्रवाह की दिशा को क्या करती है, बताती है। और यहाँ पर यह भी याद रखें कि जो आवेश का प्रवाह है, आवेश का प्रवाह हमेशा उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होता है। जैसे यदि ये एक चालक है, ये एक चालक, यदि ये चालक उच्च विभव पर है तो इससे इसमें क्या होगा, विद्युत का एक तरीके से क्या होगा, आवेश का प्रवाह होगा। इसको जब हम सेल पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, राइट। जो सेल का ईएमएफ होता है तो आप बहुत अच्छे से इसको समझेंगे, राइट। जब हम क्या करते हैं, जैसे आप समझिए कोई सेल है, राइट, तो जब हम सेल से धारा लेते हैं, राइट, तो इसका ईएमएफ जो है हमेशा विभवांतर से क्या होता है, कम होता है। अर्थात सेल उच्च विभव पर होता है और हमारा परिपथ निम्न विभव पर होता है। इस वजह से सेल से विद्युत ऊर्जा हमारे परिपथ में आती है और हम जो है बल्ब जला पाते हैं या सेल से विद्युत ऊर्जा को उपयोग कर पाते हैं। साथ ही जब सेल डिस्चार्ज हो जाता है या बैटरी हो जाती है, डिस्चार्ज हो जाती है, तो सेल को हम क्या करते हैं, चार्ज में लगाते हैं, राइट। तो जब हम उसको चार्ज में लगाते हैं तो हमारा जो घरेलू परिपथ है वो उच्च विभव पर होता है और सेल निम्न विभव पर हो जाता है। इस वजह से सेल या जो सीसा संचायक सेल है या नीफे सेल है वो क्या हो जाता है, चार्ज हो जाता है। तो ये विद्युत विभव का क्या होता है, महत्व होता है, राइट, कि विद्युत विभव चालक की वह विद्युत अवस्था है जो उसे किसी अन्य चालक से जोड़ने पर आवेश की दिशा को बताती है, और आवेश हमेशा उच्च विभव से निम्न विभव की ओर जाता है। या फिर हम ये कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है, राइट, या ऋणावेश, ऋणावेश का प्रवाह निम्न विभव से उच्च विभव की ओर होता है। ध्यान रखें, धनावेश का प्रवाह जो है वो उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होगा और ऋणावेश या इलेक्ट्रॉन का प्रवाह निम्न विभव से उच्च विभव की ओर होता है, राइट। और जैसा कि हमें पता है कि जो विद्युत धारा की दिशा है वो इलेक्ट्रॉन के प्रवाह की दिशा की क्या होती है, विपरीत होती है। अर्थात हम ये भी कह सकते हैं कि जो धारा है वो धनावेश के प्रवाह की दिशा ही होती है। अर्थात यदि धनावेश का प्रवाह उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होता है तो धारा भी उच्च विभव से निम्न विभव की ओर ही प्रवाहित होती है।
अब जो विद्युत विभव है इसके एसआई मात्रक की बात करते हैं तो इसका एसआई मात्रक होगा क्या, जूल प्रति क्या हो जाएगा, कूलाम हो जाएगा, राइट। साथ ही इसकी जो अगर हम बात करते हैं राशि की, तो ये कैसी राशि होती है, अदिश राशि होती है। अब विद्युत विभव को जब भी हम गणना करते हैं तो विद्युत विभव की गणना करने के समय हम पृथ्वी का जो है निर्देशांक बिंदु लेते हैं और पृथ्वी के विभव को क्या मानते हैं, शून्य मानते हैं। कारण क्या है कि पृथ्वी एक बहुत बड़ा चालक है जिससे अगर हम थोड़ा सा विभव ले लें या थोड़ा सा विभव दे दें उससे पृथ्वी के विभव पर कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। इसीलिए विद्युत विभव की गणना करते समय निर्देशांक बिंदु के रूप में पृथ्वी के विभव को शून्य माना जाता है, राइट। अब हम समझते हैं यहाँ पर विभवांतर या पोटेंशियल क्या हो जाएगा, डिफरेंस हो जाएगा। तो अंतर समझना यहाँ पर, जब एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे विद्युत विभव कहते हैं। अब यहाँ पर विद्युत जो है, यहाँ पर विभवांतर, विभवांतर क्या होता है कि एक कूलाम आवेश को या एक कूलाम विद्युत आवेश को विद्युत क्षेत्र में किसी एक बिंदु से लेकर किसी दूसरे बिंदु तक लाने में जितना कार्य करना पड़ता है उसे विभवांतर कहा जाता है, राइट। उसे उन दोनों बिंदुओं के मध्य क्या कहते हैं, विभवांतर कहते हैं। तो छोटा सा डिफरेंस है कुल मिलाकर। जब विद्युत क्षेत्र में, राइट, विद्युत क्षेत्र में एक कूलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेने में या लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे उन दोनों बिंदुओं के मध्य क्या कहते हैं, विभवांतर कहते हैं, राइट। और विभवांतर का महत्व क्या है वो समझिए। हमेशा विभवांतर का महत्व ये है कि अगर किसी परिपथ में विभवांतर उत्पन्न नहीं होगा तो उसमें विद्युत धारा का प्रवाह भी नहीं होगा, अर्थात विद्युत परिपथ में धारा प्रवाहित करने के लिए उन दोनों बिंदुओं के मध्य विभवांतर होना क्या है, आवश्यक होता है। जो विभवांतर है इसका मात्रक भी क्या होता है, वोल्ट ही होता है, राइट। तो इसका मात्रक भी क्या होता है, वोल्ट होता है। और यह एक क्या होती है, सदिश राशि होती है। और जो विभवांतर होता है उसको ही हम आम भाषा में क्या कहते हैं, वोल्टेज कहते हैं, राइट। जैसे आपने सुना होगा कि आज वोल्टेज कम है इस वजह से एसी नहीं चल पा रहा है, या फिर आपका जो विद्युत प्रेस है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो विभवांतर को ही क्या कहते हैं, वोल्टेज भी कहते हैं। इसका मात्रक वोल्ट होता है। ये एक अदिश राशि है, राइट। अब जैसे अगर हम ये कहें कि दो बिंदुओं के बीच में विभवांतर भी है तो किया गया कार्य क्या होगा, W और बटे आवेश, तो V बराबर क्या हो जाएगा, W upon Q। इसको अगर गणितीय रूप से अगर ये प्रश्न पूछा जाता है तो इसको हम इस तरीके से लिख देंगे, राइट।
अब अगला जो टॉपिक है वो है विद्युत धारा का। ये भी मुख्य परीक्षा में जो है पाँच नंबर में, राइट, या ग्यारह नंबर में पूछा जा सकता है। ग्यारह नंबर में प्रश्न आ सकता है कि विद्युत धारा किसे कहते हैं, विद्युत धारा के प्रकारों को उदाहरण सहित समझाइए, राइट। या हो सकता है पाँच नंबर में पूछा जाए कि विद्युत धारा किसे कहते हैं, समझाइए, राइट। तो हम यहाँ पर विद्युत धारा को समझते हैं, राइट। तो विद्युत क्या होती है, विद्युत धारा क्या होती है? विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को ही क्या कहा जाता है, विद्युत धारा कहा जाता है। तो आवेश की प्रवाह की दर को ही, राइट, आवेश के प्रवाह की दर को ही हम क्या कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। और विद्युत धारा बराबर सीधा सीधा क्या हो जाएगा, विद्युत धारा को आई से दर्शाते हैं, राइट। और आई बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम दर बता रहे हैं, तो आवेश बटे क्या हो जाएगा यहाँ पर समय। अगर आवेश यहाँ पर Q है, समय T है, तो I बराबर क्या हो जाएगा, Q upon T हो जाएगा, राइट। तो विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को ही क्या कहा जाता है, विद्युत धारा कहा जाता है, राइट। और विद्युत धारा का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, एम्पियर होता है। अब यदि मैं यहाँ पर T बराबर क्या मान लूँ, एक, राइट, T बराबर हमने क्या मान लिया, एक सेकेंड, तो हम सीधा कह सकते हैं कि एक सेकेंड में प्रवाहित आवेश की मात्रा को ही क्या कहते हैं, एक एम्पियर धारा कहते हैं। या अगर हमसे तीन नंबर में पूछा जाता है कि एक एम्पियर, ये पिछली बार प्रीवियस एग्जाम्स में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए, एक एम्पियर धारा, तो हम एक एम्पियर धारा को सीधा लिख सकते हैं कि एकांक समय में, राइट, एकांक समय में या एक सेकेंड में प्रवाहित होने वाले आवेशों की मात्रा को ही क्या कहेंगे, एक जो है एक एम्पियर धारा कहा जाता है। तो एकांक समय में प्रवाहित आवेश की मात्रा को ही एक एम्पियर धारा कहा जाता है। और जो विद्युत धारा है ये भी कैसी है, अदिश राशि है। अब अगर आपने पढ़ा होगा तो जो प्रत्यावर्ती धारा है उसकी दिशा में परिवर्तन होता है, राइट, और परिमाण में भी परिवर्तन होता है। तो अगर आप सोचते होंगे कि विद्युत धारा जो है वो सदिश राशि है, लेकिन ये गलत है। क्यों? क्योंकि जो विद्युत धारा है, राइट, उसमें दिशा और परिमाण दोनों होते हैं, परंतु ये सदिश योग के त्रिभुज नियम का अनुपालन नहीं करती है, इसलिए विद्युत धारा कैसी राशि है, एक अदिश राशि है, राइट। जो विद्युत धारा है ये दो प्रकार की होती है, एक हो जाएगी प्रत्यावर्ती धारा और दूसरी हो जाएगी दिष्ट धारा हो जाएगी। अब यहाँ से तीन नंबर में प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रत्यावर्ती धारा क्या है, या फिर पाँच नंबर में प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रत्यावर्ती धारा क्या है, इसके गुणों की विवेचना कीजिए। या फिर दिष्ट धारा क्या है, इसके गुणों की विवेचना कीजिए। राइट, तो हम यहाँ पर पहले प्रत्यावर्ती धारा को समझते हैं, फिर इनके गुणों की हम विवेचना करेंगे। राइट, तो सबसे पहला हो जाएगा प्रत्यावर्ती धारा, या जिसको अल्टरनेटिंग करंट कहते हैं। राइट, तो प्रत्यावर्ती धारा वह धारा होती है जिसका परिमाण तथा दिशा दोनों समय के साथ में बदलते रहते हैं। उस धारा को क्या कहते हैं? प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। जैसे ये यहाँ पर क्या हो जाएगी? विद्युत धारा हो जाएगी। तो इसमें अगर आप देखें तो यहाँ पर जो है ये क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। राइट, कहने का मतलब ये है कि विद्युत धारा में जो अर्धचक्र होता है, अर्धचक्र धनात्मक होता है, फिर अर्धचक्र ऋणात्मक होगा, फिर धनात्मक, फिर ऋणात्मक। राइट, और ये क्या हो जाएगा, जैसे हमने यहाँ पर ये हमने समय मान लिया। राइट, तो अगर हम देख रहे हैं कि विद्युत धारा वह धारा है जिसकी समय में परिवर्तन के साथ जिसके परिमाण मैग्नीट्यूड, राइट, तथा दिशा, तो परिमाण में यहाँ पर अगर आप देखेंगे धनात्मक है, यहाँ पर क्या है? ऋणात्मक है, तो परिमाण में तो परिवर्तन हो रहा है। साथ ही साथ दिशा, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दिशा ऐसी है, फिर ये अगर आप देखेंगे तो ये दक्षिण की तरफ हो जाएगी, फिर ये, तो न केवल जो है दिशा में परिवर्तन हो रहा है बल्कि मान में भी परिवर्तन हो रहा है। तो सीधा कह सकते हैं कि प्रत्यावर्ती वह धारा है जिसका परिमाण तथा दिशा दोनों समय के साथ में परिवर्तित होते हैं, उस धारा को प्रत्यावर्ती धारा कहा जाता है। और ये पांच नंबर में प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रत्यावर्ती धारा क्या होती है, इसकी विशेषताएं बताइए या इसके गुणों की विवेचना कीजिए। तो इसको हम बहुत ही अच्छे से यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहले तो हम डेफिनेशन देंगे कि प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है जिसका परिमाण तथा दिशा दोनों समय के साथ में क्या होते हैं, परिवर्तित होते हैं। फिर दूसरा जो विद्युत धारा है, राइट, विद्युत धारा या इलेक्ट्रिक करंट ऊष्मीय प्रभाव, रासायनिक प्रभाव और चुंबकीय प्रभावों को प्रदर्शित करता है। यहाँ पर जो प्रत्यावर्ती धारा है ये रासायनिक प्रभाव और चुंबकीय प्रभावों को प्रदर्शित नहीं करती है। अगर आपसे ये कोई पूछे कि ये चुंबकीय या रासायनिक प्रभाव क्यों नहीं प्रदर्शित करती है, तो दरअसल क्या है कि हमने देखा है कि प्रत्यावर्ती धारा में यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा में जो अर्धचक्र होता है, राइट, हाफ साइकिल क्या होती है, पॉजिटिव होती है, फिर हाफ साइकिल क्या होती है, नेगेटिव होती है। तो इस तरीके से एसी में हाफ साइकिल पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव और फिर क्या होती है, नेगेटिव होती है। इसीलिए जब कभी भी प्रत्यावर्ती धारा का औसत मान निकाला जाता है, राइट। तो चूंकि प्रत्यावर्ती धारा का जो औसत मान होता है, राइट, एवरेज वैल्यू होता है, वो क्या होता है, हमेशा शून्य होता है। तो चूंकि प्रत्यावर्ती धारा का धनात्मक अर्धचक्र और ऋणात्मक अर्धचक्र होने की वजह से औसत मान जीरो होता है, यही कारण है कि प्रत्यावर्ती धारा रासायनिक प्रभाव और चुंबकीय प्रभाव का प्रदर्शन नहीं करती है। प्रत्यावर्ती धारा <clears throat> ऊष्मीय प्रभाव का क्या करती है, प्रदर्शन करती है, राइट। तो प्रत्यावर्ती धारा <clears throat> ऊष्मीय जो प्रभाव है उसका प्रदर्शन करती है। यही कारण है कि प्रत्यावर्ती धारा को नापने वाले यंत्र जो हैं वो ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं। चूंकि विद्युत धारा जो प्रत्यावर्ती धारा है वो रासायनिक या चुंबकीय प्रभाव को दर्शित, प्रदर्शित नहीं करती है, इसीलिए यहाँ पर जो चुंबकीय प्रभाव पर आधारित उपकरण होते हैं उनका प्रयोग विद्युत धारा को मापने में नहीं किया जाता है। यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा को ऊष्मीय प्रभाव से मापा जाता है। इसके साथ ही ये चुंबकीय प्रभाव भी प्रदर्शित नहीं करती है, इसीलिए प्रत्यावर्ती धारा का प्रयोग विद्युत चुंबक, विद्युत चुंबक बनाने में भी नहीं किया जाता है। साथ ही ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, राइट, जो समान वोल्टेज की, समान वोल्टेज की या समान विभवांतर की जो प्रत्यावर्ती धारा है वो दिष्ट धारा से कहीं अधिक क्या होती है, खतरनाक होती है, राइट। और अगर आप जो है प्रत्यावर्ती धारा को छू लेंगे तो उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव साइकिल होती है, और जैसे ही करंट या धारा आपके अंदर जाएगी तो आपके शरीर में पाए जाने वाले जो आयंस हैं वो उदासीन कर देती है, इस वजह से व्यक्ति की मृत्यु भी जल्दी हो जाती है, राइट। तो यहाँ पर जो एसी करंट है वो डीसी करंट से अधिक खतरनाक भी होता है। साथ ही जो प्रत्यावर्ती धारा को मापने वाले जो यंत्र हैं उनसे दृष्ट धारा भी मापी जा सकती है। क्यों? क्योंकि जो दृष्ट धारा है वो चुंबकीय प्रभाव भी प्रदर्शित करती है, इसीलिए जिस, जिन उपकरणों से हम चुंबकीय धारा को, दृष्ट धारा को मापते हैं उनसे प्रत्यावर्ती धारा को नहीं मापा जा सकता, लेकिन जिससे हम प्रत्यावर्ती धारा को मापते हैं उससे दृष्ट धारा भी मापी जा सकती है, राइट। साथ ही ये यहाँ पर आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि जो प्रत्यावर्ती धारा है उसके साथ ट्रांसफार्मर को उपयोग में लाया जा सकता है।
राइट। तो हमेशा जो ट्रांसफार्मर है वो प्रत्यावर्ती धारा के सिद्धांत पर ही कार्य करता है और जब कभी भी अगर हमको प्रत्यावर्ती धारा से दिष्ट धारा में बदलना हो तो हम रेक्टिफायर का या दिष्टकारी का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। साथ ही जो प्रत्यावर्ती धारा का जो साइन होता है किसी भी परिपथ में, तो वो किस तरीके से लगाते हैं, जैसे ये कोई क्या हो जाएगा, बल्ब हो जाएगा, तो यहाँ पर इस तरीके से जो प्रत्यावर्ती धारा का क्या होता है, चिन्ह होता है। तो ये हमने यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा के प्रत्यावर्ती धारा के महत्वपूर्ण गुणों को भी बहुत अच्छे से समझ लिया है ये, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमने प्रत्यावर्ती धारा की विशेषताएं पढ़ ली। अब हम समझते हैं दिष्ट धारा के बारे में या डायरेक्ट करंट, या जिसे डीसी भी कहा जाता है। देखिए, वह विद्युत धारा, राइट, वह विद्युत धारा जिसका मान एवं जिसका परिमाण एवं दिशा समय के साथ में परिवर्तित नहीं होती है, या फिर अगर हम देखें तो इसमें परिवर्तन तो होता है लेकिन वो ना के बराबर होता है। तो वह धारा जिसका परिमाण एवं दिशा दोनों समय के साथ में परिवर्तित नहीं होते हैं उसे क्या कहा जाता है, डायरेक्ट करंट कहा जाता है या दिष्ट धारा कहा जाता है। जो दिष्ट धारा के गुणों की विवेचना या दिष्ट धारा की हम विशेषताएं देखते हैं, राइट। तो विद्युत धारा जो तीन गुणों को प्रदर्शित करती है, ऊष्मीय प्रभाव, रासायनिक प्रभाव और चुंबकीय प्रभाव। तो दिष्ट धारा इन तीनों प्रभावों को, रासायनिक प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव एवं ऊष्मीय प्रभाव, सभी गुणों को क्या करती है, दर्शाती है। और चूंकि जो चुंबकीय प्रभाव दर्शाने वाले उपकरण होते हैं उनसे बहुत अच्छे से धारा को मापा जा सकता है, इसलिए दिष्ट धारा को नापने वाले जो उपकरण होते हैं वो चुंबकीय प्रभाव पर क्या होते हैं, आधारित होते हैं। साथ ही जो समान विभव की दिष्ट धारा होती है ये प्रत्यावर्ती धारा से कम खतरनाक होती है। साथ ही दिष्ट धारा से जो भी दिष्ट धारा का मापन जिन उपकरणों से किया जाता है उनसे प्रत्यावर्ती धारा का मापन संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि दिष्ट धारा को मापा जाता है चुंबकीय प्रभाव पर आधारित उपकरणों में, और चुंबकीय प्रभाव जो प्रत्यावर्ती धारा है वो प्रदर्शित करती नहीं है, राइट। इस वजह से जो प्रत्यावर्ती धारा है उसको ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित उपकरणों से मेजर किया जाता है, राइट। साथ ही जो दिष्ट धारा है इसका प्रयोग विद्युत चुंबक बनाने में करते हैं। तो ये दो चीजें याद रखना हमेशा आप, राइट।
कि प्रत्यावर्ती धारा का उपयोग विद्युत चुंबक बनाने में नहीं किया जा सकता है, जहां पर जो दिष्ट धारा है इससे विद्युत चुंबक बनाते हैं, परंतु जो ट्रांसफार्मर है यह केवल और केवल एसी पर ही कार्य करता है, राइट। और अंत में अगर हम दिष्ट धारा को एसी में बदलना चाहें तो इसके लिए किसका प्रयोग करते हैं, इन्वर्टर का, राइट। एसी से डीसी में बदले तो रेक्टिफायर का या दिष्टकारी का प्रयोग होता है। वहीं अगर हम डीसी को एसी में परिवर्तित करते हैं तो उसके लिए किसका प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर इन्वर्टर का प्रयोग किया जाता है, राइट। और इसे किसी भी परिपथ में, राइट, इस तरीके का प्लस माइनस का साइन के माध्यम से जो है डायरेक्ट करंट को दर्शाया जाता है। अब ओम का नियम समझते हैं। देखिए ओम का नियम भी पांच नंबर में पूछा जा सकता है कि ओम का नियम क्या है, उदाहरण सहित इसकी व्याख्या कीजिए, राइट। या फिर ओम के नियम की क्या कमियां हैं वो भी हम यहाँ पर बहुत अच्छे से समझते हैं। तो देखिए, किसी परिपथ में प्रवाहित विद्युत धारा एवं उसके दोनों किनारों पर जो विभवांतर है उसमें संबंध दर्शाने के लिए सन 1826 में जर्मन वैज्ञानिक John Simon, right, sorry George Simon Ohm, George Simon Ohm ने ओम का नियम प्रतिपादित किया था। तो जॉर्ज साइमन ओम ने 1826 में ओम का नियम प्रतिपादित किया था और इस नियम के अनुसार स्थिर भौतिक अवस्थाओं पर या विशेष रूप से अगर हम देखें तो ताप पर, स्थिर भौतिक अवस्थाओं पर या स्थिर ताप पर किसी चालक में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके सिरों के विभवांतर के क्या होती है, समानुपाती होती है और इसे ही क्या कहते हैं, ओम का नियम कहते हैं। अब अगर हम यहाँ पर मान लेते हैं कि यदि किसी चालक में प्रवाहित जो धारा है, यदि किसी चालक में प्रवाहित धारा क्या है, आई है, तथा उसके सिरों पर जो विभवांतर है वो क्या है, वी है, तो ओम के नियम से हमें पता है कि, कि स्थिर ताप पर चालक में प्रवाहित धारा उसके सिरों के विभवांतर की क्या होती है, समानुपाती होती है। तो V upon V समानुपाती I या फिर V equals to क्या हो जाएगा, I R हो जाएगा, राइट। तो यही क्या कहलाता है, ओम का नियम कहलाता है। अब अगर हम यहाँ पर देखें तो ओम का जो नियम है वो दरअसल किसी चालक में प्रवाहित धारा एवं उसके सिरों के विभवांतर के बीच में संबंध को प्रदर्शित करता है। साथ ही ओम के नियम की अगर हम यहाँ पर कमियों की बात करें, राइट, तो दो चीजें हैं यहाँ पर। सबसे पहले तो ये हो जाएगी कि ओम का नियम केवल और केवल किस पर लागू होता है, चालकों पर लागू होता है। अर्थात यदि चालक है तभी ये जो अनुपात है ये नियत होता है। तो ओम का नियम केवल और केवल चालकों पर ही लागू होता है। जो कुचालक युक्तियां हैं या अर्धचालक युक्तियां हैं उन पर ओम का नियम जो है वो लागू नहीं हो पाता है। साथ ही यदि भौतिक अवस्थाओं में परिवर्तन हो जाए या ताप पर क्या हो जाए, परिवर्तन हो जाए, तो चूंकि ताप में परिवर्तन होने से प्रतिरोध में परिवर्तन होता है, इस वजह से वहां पर भी ओम का नियम अप्लाई नहीं हो सकता है, राइट। तो ओम के नियम के लिए स्थिर भौतिक अवस्थाओं, राइट, तो ये दो विशेषताएं आपको याद रखनी है, दो कमियां, कि ओम का नियम चालकों पर ही लागू होता है, राइट, और साथ ही साथ जब स्थिर भौतिक अवस्थाएं होती हैं तब ही ओम का नियम जो है वो लागू होता है, राइट। तो ये था ओम का नियम। अब ओम के नियम से ही हम यहाँ पर समझेंगे प्रतिरोध को। सबसे समझते हैं प्रतिरोध क्या होता है। देखिए, प्रतिरोध किसी चालक का वह गुण होता है जिसके कारण वह धारा के प्रवाह में अवरोध पैदा करता है, राइट, या धारा को प्रवाहित होने में अवरोध उत्पन्न करता है। तो प्रतिरोध किसी चालक का वह गुण होता है जो विद्युत धारा के प्रवाह में व्यवधान उत्पन्न करता है या अवरोध उत्पन्न करता है, उसे ही प्रतिरोध कहा जाता है, राइट। और प्रतिरोध को आर से दर्शाया जाता है। यह भी एक अदिश राशि है जिसका, जिसका एसआई मात्रक क्या है, ओम है। दरअसल हमने अभी देखा था कि किसी परिपथ में विद्युत धारा एवं जो विभवांतर है उसका संबंध सबसे पहले जॉर्ज साइमन ओम ने दिया था, इसीलिए प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक है वो क्या है, ओम है, और इसको इस अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, राइट। तो इसका मात्रक ओम होता है जिसको, राइट, इस ओम से जो है प्रदर्शित करते हैं। अब अगर जैसे हम मान लेते हैं कि अगर किसी चालक में प्रवाहित धारा आई है और उसके सिरों पर विभवांतर क्या है, भी है, तो ओम के नियम से हमें पता है कि स्थिर भौतिक अवस्थाओं पर किसी चालक में प्रवाहित विद्युत धारा, राइट, धारा उसके सिरों के विभवांतर की क्या होती है, समानुपाती होती है, राइट। अब यहाँ पर जैसे ही हम समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो यहाँ पर एक कांस्टेंट वैल्यू आएगी जिसे क्या कहा जाता है, प्रतिरोध ही कहा जाता है। तो इसमें जो आर है वो क्या होता है, प्रतिरोध होता है। और प्रतिरोध किसी भी चालक का वह गुण होता है जो विद्युत धारा के विद्युत धारा के प्रवाह में अवरोध उत्पन्न करता है या व्यवधान उत्पन्न करता है, उसे ही क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। और प्रतिरोध को हम जो ओम का नियम है इससे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर V equals to I R, तो R बराबर क्या हो जाएगा, V upon I, right. ये क्या होता है, प्रतिरोध कहलाता है, राइट। चलिए अब हम समझते हैं यहाँ पर प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक, राइट। और ये जो है ये 11 नंबर में पूछा जाने वाला प्रश्न है कि प्रतिरोध किसे कहते हैं, ये किन किन कारकों पर निर्भर करता है। ये पूरा प्रश्न 11 नंबर में आ सकता है, या हो सकता है 5 नंबर में पूछ लें कि प्रतिरोध क्या होता है, या पूछें कि प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से होते हैं, तो हम उनको बहुत ही अच्छे से समझते हैं। तो समझते हैं कि प्रतिरोध को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं। सबसे पहला तो हो जाएगा चालक के पदार्थ पर। देखिए, किसी भी चालक जिस पदार्थ से या जिस पदार्थ से मिलकर बना होता है तो हर एक पदार्थ का प्रतिरोध क्या होता है, अलग-अलग होता है, राइट। उदाहरण के लिए अगर हम एक ही ताप रख लें, राइट, समान भौतिक अवस्थाओं पर समान लंबाई का समान अनुप्रस्थ काट वाला अगर दो चालक हैं तो दोनों ही चालकों का जो प्रतिरोध है वो क्या होगा, अलग-अलग होगा, यदि उन दोनों की उन दो वो दोनों अलग-अलग पदार्थ से बने हुए हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि समान लंबाई समान अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले अलग-अलग पदार्थों के जो चालक हैं उनका प्रतिरोध भी क्या होगा, अलग-अलग होगा। अर्थात जो प्रतिरोध है वो चालक के पदार्थ पर निर्भर करता है। दूसरा और सबसे महत्वपूर्ण हो जाएगा चालक की लंबाई पर, राइट। तो यहाँ पर जो प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। और यदि लंबाई क्या है, एल है, तो आर प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, एल। तीसरा हो जाएगा अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल पर, राइट। तो देखिए किसी भी चालक का जो प्रतिरोध है उस चालक के अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल जैसे ए, और इसको सामान्य रूप से क्या कहते हैं, मोटाई भी कहते हैं। तो किसी भी चालक का प्रतिरोध उस चालक के अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, राइट, वन अपॉन क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, समीकरण दो। इस तरीके से अगर हम दोनों समीकरण एक को राइट, एवं समीकरण दो को क्या कर देते हैं, आपस में मिला देते हैं। तो R बराबर क्या हो जाएगा, L upon A। और ध्यान रहे जब ये समानुपाती का चिन्ह हटता है तो इसके जगह पर क्या आता है, रो आता है। और जहां पर रो को ही क्या कहते हैं, प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं, राइट। चलिए अब इसके साथ ही चौथा गुण भी जो हम पढ़ते हैं, तो एक तो क्या हो जाएगा कि यदि समान लंबाई के और समान अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल वाले अगर दो चालक हैं तो दोनों पदार्थों के अलग-अलग होने पर दोनों चालकों का प्रतिरोध अलग-अलग होगा। यदि लंबाई ज़्यादा होगी तो प्रतिरोध भी ज़्यादा होगा, क्योंकि लंबाई जो है चालक का प्रतिरोध लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है, वैसे ही अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। और चौथा हो जाएगा ताप पर, किसी चालक का जो प्रतिरोध है वो ताप पर निर्भर करता है, और ताप बढ़ाने पर जो धात्विक चालक है उनका प्रतिरोध भी क्या होता है, बढ़ता है, राइट। तो ताप बढ़ाने पर किसी चालक का जो प्रतिरोध है वो क्या होता है, बढ़ता चला जाता है। अब अगर आप जैसे मान लें कि यदि ताप भी स्थिर है और दो चालकों का पदार्थ भी, या दोनों चालक जो है एक ही पदार्थ के बने हुए हैं, तो उस स्थिति में किसी चालक का जो प्रतिरोध है वो चालक की लंबाई के अनुक्रमानुपाती तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इस वजह से हम ये कह सकते हैं <clears throat> कि अगर एक 50 मीटर का क्या है, एक 50 मीटर का लंबा क्या है, तार है, अगर आप इसके पांच टुकड़े कर देंगे तो इससे प्रतिरोध पर क्या फर्क होगा? भाई सीधी सी बात है, प्रतिरोध कम हो जाएगा, क्योंकि चालक की लंबाई है कितनी, 50 मीटर, और चालक की अगर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल उतना ही है तो इसके पांच टुकड़े कितने के होंगे, 10 मीटर के होंगे। तो 50 मीटर लंबे तार का प्रतिरोध ज़्यादा होगा और 10 मीटर, 10 मीटर लंबाई वाले तार का प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा। जब तार को काटा जाए, राइट। अगर हम ये कहें कि अगर एक तार है जिसको पिघलाकर, राइट, जिसको पिघलाकर मोटा कर दिया गया है, या एक तार है जिसको खींच कर क्या कर दिया गया है, लंबा कर दिया, तो ध्यान रहे <clears throat> जब तार को काटेंगे तो उसके अनुप्रस्थ काट पर क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ जो परिच्छेद का क्षेत्रफल है उस पर कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा। तो 50 मीटर के तार को अगर आपने पांच टुकड़ों में काट दिया तो 10 मीटर के जो पांच टुकड़े हैं उनका प्रतिरोध इससे कम होगा।
परंतु अब आपने तार को काटा नहीं, उसको पकड़कर खींच दिया, तो खींचने में क्या होगा, तार का जो आयतन है, आयतन उतना ही रहेगा, अर्थात लंबाई बढ़ने से उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में भी क्या आएगी, कमी आएगी, क्योंकि हमें पता है कि आयतन बराबर क्या होता है, क्षेत्रफल इंटू क्या हो जाएगा, लंबाई हो जाएगा। अर्थात लंबाई जितने गुना बढ़ेगी, राइट, लंबाई जितने ज़्यादा, जितनी गुना बढ़ेगी, राइट, उसकी अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो क्षेत्रफल हो जाएगा लंबाई गुणित चौड़ाई, राइट, और यहाँ पर ये क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी, राइट। तो कुल मिलाकर जब भी तार को हम खींचते हैं तो उसके आयतन में परिवर्तन नहीं होता है, इस वजह से जो तार का प्रतिरोध है वो कहीं अधिक जो है वो या तो कम होता है या ज़्यादा होता है। उदाहरण के तौर पर यदि हमने तार को खींचकर उसकी लंबाई क्या कर दी है, दो गुना कर दी है, तो लंबाई उसकी दो गुना कर दी है तो उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो जैसे ही लंबाई दोगुनी होगी तो उसका प्रतिरोध कितना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। वैसे ही यदि हम किसी तार को लें, राइट, और उसको क्या कर दें, लपेट कर उसको जो है आधा कर दें या फिर उसको पिघलाकर मोटा कर दें, तो जब चालक को मोड़कर उसको दोहरा कर दिया जाए, राइट, तो उसका प्रतिरोध, प्रारंभिक प्रतिरोध का क्या हो जाएगा, एक चौथाई रह जाएगा। क्यों? क्योंकि एक तो लंबाई भी कम होगी और साथ ही साथ अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल भी बढ़ जाएगा, राइट। तो ये हमने यहाँ पर जो है प्रतिरोध को बहुत अच्छे से समझ लिया है। अब हम पढ़ते हैं यहाँ पर विशिष्ट प्रतिरोध, या जिसको क्या कहा जाता है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस कहा जाता है, राइट। विशिष्ट प्रतिरोध क्या होता है, अभी मैंने बताया था कि यदि, राइट, यदि स्थिर ताप है और चालक एक समान, राइट, जैसे हमने ये कहा कि स्थिर ताप पर या स्थिर भौतिक अवस्थाओं पर किसी चालक का जो प्रतिरोध होता है वो उसकी लंबाई के क्या होता है, समानुपाती होता है, समीकरण एक, राइट। फिर किसी चालक का प्रतिरोध उसके अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, समीकरण कितना हो जाएगा, दो। अब इन दोनों समीकरणों को जब हम मिलाते हैं तो समानुपाती हो जाएगा एल अपॉन ए। और जब कभी भी इस समानुपाती का चिन्ह हटता है तो यहाँ पर रो आता है, और इसी रो को मैंने बताया था कि इसी रो को क्या कहते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं, या इसे ही प्रतिरोधकता कहते हैं।
अब अगर हम इसकी परिभाषा की बात करें तो हम सीधा कह सकते हैं कि जो विशिष्ट प्रतिरोध है वो चालक के पदार्थ का क्या है, लाक्षणिक गुण है। अर्थात चालक जिस पदार्थ से मिलकर बना हुआ होगा उसका विशिष्ट प्रतिरोध भी उसी प्रकार का होगा। जैसे चांदी है तो चांदी का विशिष्ट प्रतिरोध सब कम होता है, इस वजह से चांदी सबसे अधिक क्या है, चांदी की चालकता सबसे अधिक है। तो कुल मिलाकर जो है विशिष्ट प्रतिरोध चालक के पदार्थ का लाक्षणिक गुण होता है। इसका मान केवल और केवल चालक के पदार्थ पर ही निर्भर करता है। अर्थात अगर दो अलग-अलग पदार्थों के चालक हैं तो उन पदार्थों के आधार पर ही विशिष्ट प्रतिरोध क्या करता है, निर्भर करता है। उदाहरण के तौर पर यदि एक तार को खींचा जाए, राइट, या उसको लपेटकर डबल कर दिया जाए, तो दोनों ही स्थिति में उस तार का प्रतिरोध तो परिवर्तित होगा, परंतु उसका विशिष्ट जो प्रतिरोध है वो अपरिवर्तित रहेगा। क्यों? क्योंकि चालक का पदार्थ वही है। तो इसीलिए तार को आप खींचो चाहे उसको दोहरा कर दो, इस केसेस में प्रतिरोध तो परिवर्तित होगा लेकिन विशिष्ट प्रतिरोध परिवर्तित नहीं होगा, क्योंकि ये चालक के पदार्थ का क्या होता है, लाक्षणिक गुण ही होता है, राइट, या पदार्थ का लक्षण ही होता है। साथ ही अगर हम ये कहें कि कोई पदार्थ जितना अधिक सुचालक होगा उसका विशिष्ट प्रतिरोध भी उतना ही कम होगा। जैसे चांदी, चांदी अगर सब सर्वाधिक सुचालक धातु है तो उसका विशिष्ट प्रतिरोध सबसे कम होता है, राइट। अब जो प्रतिरोधकता है, या हम ये कहें कि जो विशिष्ट प्रतिरोध है या प्रतिरोधकता है, इसका ताप पर क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए, अगर हम बात करते हैं धातुओं की, तो ताप बढ़ाने पर धातुओं का प्रतिरोध बढ़ता है, या ताप बढ़ाने पर धातुओं की प्रतिरोधकता भी क्या होती है, बढ़ जाती है। अर्थात धातुओं का क्या हो जाएगा, प्रतिरोध बढ़ जाएगा। तो दोनों चीज याद रखें, ताप बढ़ाने पर धातुओं की प्रतिरोधकता या धातुओं का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ जाता है। यही कारण है कि ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध भी बढ़ जाता है। परंतु अगर हम मिश्र धातुओं की बात करें तो मिश्र धातुओं के लिए मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता भी ताप बढ़ाने पर क्या होती है, बढ़ती है। इसीलिए ताप बढ़ाने पर धातु एवं मिश्र धातु दोनों का प्रतिरोध क्या होता है, बढ़ जाता है। लेकिन यहाँ पर अर्धचालक युक्तियों की अगर हम जैसे बात करें तो अर्धचालक में जैसे सिलिकॉन हो जाएगा, जर्मेनियम हो जाएगा, सेलेनियम हो जाएगा, कार्बन, तो सिलिकॉन, जर्मेनियम, सेलेनियम, कार्बन इत्यादि की जो प्रतिरोधकता है वो ताप बढ़ने पर क्या होती है, घटती है। अर्थात अर्धचालक युक्ति जैसे सिलिकॉन, जर्मेनियम, इनकी प्रतिरोधकता ताप बढ़ने पर घटती है। यही कारण है कि इनका जो प्रतिरोध है वो ताप बढ़ने पर क्या होता है, कम होता है, राइट। तो अर्धचालक युक्तियों की प्रतिरोधकता ताप बढ़ने पर घटती है, राइट, इसीलिए इनका प्रतिरोध भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। क्लियर। अब हम समझते हैं चालकत्व या कंडक्टेंस कहते हैं। तो ये तो बिल्कुल सीधा है, ये तीन नंबर में जो है वो प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आप सीधा एक पंक्ति में याद रखें कि प्रतिरोध के व्युत्क्रम को ही क्या कहा जाता है, चालकत्व कहा जाता है। तो प्रतिरोध के व्युत्क्रम को ही चालकत्व कहते हैं, अर्थात चालकत्व बराबर हो जाएगा वन बाई are, right. अर्थात वन अपान ओम ही को हम क्या कहते हैं, सीमेज कहते हैं। तो प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालकत्व कहते हैं। इसका एसआई मात्रक क्या होता है, सीमेज होता है। और विद्युत प्रतिरोध सीधी सी बात है, जितना क्या है कम होगा चालकत्व उतना ही अधिक होगा। वैसे ही ये भी तीन नंबर में पूछा जा सकता है, कंडक्टिविटी किसे कहते हैं। तो जैसे प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालकत्व कहते हैं, वैसे ही प्रतिरोधकता के व्युत्क्रम को ही क्या कहते हैं, चालकता कहते हैं। और अभी जैसे मैंने बताया कि प्रतिरोधकता को ही हम क्या कहते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं, राइट। इसीलिए हम सीधा सीधा कह सकते हैं कि प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को ही हम क्या कहते हैं, चालकता कहते हैं या कंडक्टिविटी कहते हैं। इसीलिए विशिष्ट प्रतिरोध हो जाएगा, चालकता बराबर हो जाएगा वन अपॉन रो, और जहां पर वन अपॉन रो क्या है, प्रतिरोधकता, या फिर क्या हो जाएगी यहाँ पर विशिष्ट प्रतिरोध। इसका मात्रक क्या हो जाएगा, सीमेंज प्रति मीटर होता है। और सीधी सी बात है, जिस पदार्थ की प्रतिरोधकता जितनी कम होगी उसकी चालकता उतनी ही क्या होगी, अधिक होगी। उदाहरण के लिए चांदी, चांदी की प्रतिरोधकता सबसे कम है, यही कारण चांदी की चालकता सबसे अधिक होती है। और यही कारण है कि चांदी जो है सबसे अधिक सुचालक धातु मानी जाती है। तो हमने प्रतिरोध पढ़ लिया है, विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता भी पढ़ ली है, राइट। अब हम यहाँ पर प्रतिरोधों का संयोजन पढ़ेंगे, राइट। तो प्रतिरोधों का संयोजन भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जो कि पाँच नंबर में या ग्यारह नंबर में प्रश्न पूछा जा सकता है। प्रश्न आ सकता है कि प्रतिरोधों का संयोजन कितने तरीके से किया जा सकता है, समझाइए, या फिर श्रेणी श्रेणी संयोजन क्या होता है, उदाहरण सहित समझाइए, या फिर समांतर संयोजन क्या होता है, इसका महत्व लिखिए। तो हम यहाँ पर प्रतिरोधों का संयोजन समझेंगे और साथ ही साथ एक एक करके जो दोनों संयोजन है उनके महत्व को भी पढ़ेंगे। तो देखिए, जो जितने भी प्रतिरोध होते हैं, राइट, प्रतिरोधों को किसी भी परिपथ में दो तरीके से संयोजित किया जा सकता है, राइट। तो किसी परिपथ में प्रतिरोधों को दो तरीके से संयोजित कर सकते हैं, एक हो जाएगा सीरीज कॉम्बिनेशन या श्रेणी कॉम्बिनेशन और दूसरा हो जाएगा यहाँ पर समांतर क्रम कॉम्बिनेशन। तो हम पहला समझते हैं श्रेणी क्रम संयोजन क्या होता है। देखिए एक चीज और मैं बता दूं, विद्युत की में प्रतिरोध को इस तरीके से क्या होता है, दर्शाया जाता है और इसके ऊपर लिख देते हैं आर। अब समझते हैं कि श्रेणी संयोजन क्या होता है। देखिए श्रेणी संयोजन प्रतिरोधों का वह संयोजन होता है जिसमें प्रतिरोध का, एक प्रतिरोध का जो अंतिम सिरा होता है वो दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से जोड़ा जाता है और इस तरीके से जो संयोजन प्राप्त होता है उसको ही हम क्या कहते हैं, श्रेणी संयोजन कहते हैं। जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास में तीन प्रतिरोध हैं, आर वन, are to और आर थ्री, राइट। तो जब हम प्रतिरोधों को इस तरीके से जोड़ते हैं कि किसी प्रतिरोध का अंतिम सिरा, जैसे इसका ये फर्स्ट नोड हो गया और इसका ये सेकंड नोड हो गया, तो किसी प्रतिरोध का अंतिम सिरा अगले प्रतिरोध के प्रथम सिरे से क्या हो, जोड़ा जाए, राइट। जैसे ये इसका नोड वन हो जाएगा, ये नोड टू हो जाएगा, तो ये are to है तो आर वन और ये क्या हो जाएगा are to, और यहाँ पर ये क्या हो जाएगा आर, एक मिनट, आर थ्री हो जाएगा यहाँ पर, राइट। तो आर थ्री में भी अगर हम देखें तो आर थ्री में भी इसके बाद में ये जो है प्रतिरोध आर थ्री हो जाएगा टू वन। अब आप समझिए कि श्रेणी संयोजन वह संयोजन होता है जिसमें प्रतिरोध का जो दूसरा वाला सिरा होता है वो अगले वाले प्रतिरोध के पहले वाले सिरे से क्या होता है, जुड़ा हुआ होता है, और इस तरीके से जो कॉम्बिनेशन प्राप्त होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, श्रेणी कॉम्बिनेशन कहते हैं या सीरीज कॉम्बिनेशन कहते हैं। और इसको हम इसीलिए करते हैं ताकि सभी प्रतिरोधों में एक समान धारा क्या हो, प्रवाहित हो सके। अगर जो प्रतिरोध है अगर उनकी नोड्स अलग-अलग होंगी तो उससे धारा क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो कुल मिलाकर परिपथ में एक समान धारा का प्रवाह हो, इसके लिए जब प्रतिरोधों को इस तरीके से जोड़ा जाए कि एक प्रतिरोध का जो अंतिम सिरा है या दूसरा सिरा है वो अगले प्रतिरोध के पहले सिरे से जुड़ा हो और इस तरीके से जो संयोजन तैयार होता है उसको ही हम क्या कहते हैं, श्रेणी संयोजन कहते हैं। श्रेणी संयोजन की विशेषता, इसमें सभी प्रतिरोधों में समान धारा प्रवाहित होती है, परंतु सभी प्रतिरोधों में जो विभवांतर है वो क्या होता है, अलग अलग होता है। और यदि हम मान लें कि इस पूरे के पूरे परिपथ का जो तुल्य तुल्य प्रतिरोध है तो वो कितना होगा, तुल्य प्रतिरोध आर वन बराबर हो जाएगा आर वन प्लस का are two plus का क्या हो जाएगा, आर थ्री हो जाएगा, राइट। तो कुल मिलाकर अगर हम देखें तो श्रेणी संयोजन में जो श्रेणी संयोजन में संयोजन का जो तुल्य प्रतिरोध होता है वो सभी प्रतिरोधों के योग के क्या होता है, बराबर होता है, राइट। अब हम यहाँ पर समझते हैं समांतर संयोजन। देखिए, जब तीन प्रतिरोधों को इस तरीके से जोड़ा जाए कि उन सभी प्रतिरोधों का एक सिला, एक सिरा किसी एक सभी सिरों का जो प्रथम सिरा है वो एक साथ और जो अंतिम सिरा है वो भी क्या हो, एक साथ जो है वो जोड़ा जाए, तो उस परिपथ को क्या कहा जाता है। जैसे ये यहाँ पर जो हो जाएगा, ये जो परिपथ बनेगा इस तरीके से, अगर पूरा डायग्राम बनाना हो तो इसका तो हालांकि आप समझें, अगर मुख्य परीक्षा है तो इसको आप इस तरीके से बनाना, ये पूरा परिपथ आएगा, राइट। ये आर वन, ये are to और ये क्या हो जाएगा आर थ्री, राइट। तो ये हो जाएगा श्रेणी परिपथ और ये क्या हो जाएगा, समांतर परिपथ हो जाएगा, राइट। तो प्रतिरोधों का समांतर संयोजन वह संयोजन होता है जिसमें सभी प्रतिरोधों का एक सिरा या जो प्रथम सिरा है वो एक जगह पर और जो दूसरा सिरा है वो एक जगह पर क्या होते हैं, बंधे हुए होते हैं या जुड़े हुए होते हैं। उस संयोजन को क्या कहा जाता है, समांतर संयोजन कहा जाता है। इस संयोजन की विशेषता ये है कि इसमें हर एक प्रतिरोध में जो विभवांतर है, राइट, वो क्या रहेगा, समान रहेगा, अर्थात जो भी यहाँ पर है वही भी हमको यहाँ पर प्राप्त होगा, परंतु सब में जो है धारा का मान क्या होगा, अलग अलग होगा। इसमें I one धारा बहेगी, इसमें आई टू और इसमें क्या हो जाएगी I three. वैसे ही अगर हम इसकी बात करें तो इसमें धारा, यहाँ पर जो धारा होगी वो धारा कहाँ पर मिलेगी हमें, यहाँ पर प्राप्त होगी, परंतु इसका वोल्टेज we one आएगा, इसका we to और we three, क्योंकि श्रेणी संयोजन में विभवांतर हर एक प्रतिरोध का क्या होगा, अलग अलग होगा, परंतु धारा क्या होगी, समान होगी। और समांतर संयोजन में वोल्टेज का या विभवांतर जो है वो क्या होगा, सभी प्रतिरोधों में समान होगा, परंतु धारा क्या होगी, अलग अलग होगी, राइट। तो जो समांतर संयोजन होता है उसमें विभवांतर समान होता है, परंतु धारा क्या होती है, अलग अलग होती है। अब जैसे हमने मान लिया कि यदि तीन प्रतिरोध हैं आर वन, are to और आर थ्री, तो इनका तुल्य प्रतिरोध जो होता है इन सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के योग के बराबर होता है। अर्थात अगर हम देखें तो जो तुल्य प्रतिरोध है वो इन सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के योग के बराबर क्या होता है, प्राप्त होता है। तो आर वन प्लस का are two plus का क्या हो जाएगा, आर थ्री हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर समांतर जो संयोजन है उसका फॉर्मूला हो जाएगा। अब हम समझते हैं यहाँ पर इनका महत्व क्या होता है। तो देखिए, अब आप मुझे ये बताइए कि हमारे जो घरेलू उपकरण होते हैं वो घरेलू उपकरण को या घरेलू उपकरणों के लिए एक नियत वोल्टेज की आवश्यकता होती है। और अगर हम भारत में बात करें तो भारत में जो विद्युत सप्लाई है वो 220 वोल्ट पर होती है। इसीलिए अगर हम घर में सभी उपकरणों को श्रेणी क्रम में लगा देंगे तो श्रेणी क्रम में लगाने से विद्युत धारा तो समान होगी, लेकिन विभवांतर क्या होगा, अलग-अलग होगा। इससे क्या होगा कि एक जो, हाँ, एक जो उपकरण है वो तो चलेगा, दूसरे उपकरण के लिए आवश्यक वोल्टेज ही नहीं बचेगा। तो ये तो पहला नेगेटिव पॉइंट हुआ, ध्यान रखें अगर परीक्षा में पूछें कि जो घरेलू उपकरण होते हैं उनको श्रेणी क्रम में क्यों नहीं जोड़ते हैं, तो पहला तर्क यही हो जाएगा कि श्रेणी क्रम में विभवांतर अलग-अलग होता है और सभी उपकरण जो हैं वो 220 वोल्ट पर क्या करते हैं, कार्य करते हैं या एक नियत वोल्टेज पर कार्य करते हैं, इसीलिए वो ठीक तरीके से कार्य नहीं कर पाएंगे। दूसरा कि इसमें जो, इसमें जो प्रतिरोध होता है वो सभी प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है, अर्थात इसमें प्रतिरोध का मान भी क्या होता है, बढ़ जाता है। और जितना ज़्यादा प्रतिरोध होगा विद्युत ऊर्जा की खपत में हमें उतनी ही क्या होगा, नुकसान होगा। इसलिए आर्थिक दृष्टि से भी ये संयोजन उतना सही नहीं है। और तीसरी इसकी कमी क्या है कि अगर आपको मान के चलिए कि आपको पंखा चालू करना है, तो जैसे ही आप बटन स्विच ऑन करेंगे तो एक साथ जो तीनों उपकरण हैं आर वन, are to और आर थ्री, तीनों एक साथ क्या होंगे, कार्य करेंगे। इसका मतलब ये है कि आपको ज़रूरत है पंखे की तो बल्ब भी, टीवी भी, कूलर भी सब एक साथ ऑन होंगे। इससे अतिरिक्त विद्युत ऊर्जा का क्या होगा, अपव्यय होगा। तो इन तीन कारणों की वजह से, राइट, पहली चीज़ ये है कि प्रतिरोध कम हो सके, दूसरी चीज़ ये हो कि हम हमारी आवश्यकता अनुसार जिस उपकरण को चालू करना चाहे वो चालू रहे, जिसको बंद करना चाहे वो बंद हो जाए, राइट। और तीसरी चीज़ ये है कि अगर परिपथ टूट जाए तो सभी उपकरण एक साथ बंद ना हो। इस वजह से जो घरेलू उपकरण होते हैं उनको किसमें, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, राइट। क्योंकि समांतर क्रम में क्या होता है कि जैसे आपको ये जो है पंखा, जैसे हम मान लेते हैं पंखा को चालू रखना है तो उसका जो है स्विच हम ऑन रखेंगे, अदरवाइज स्विच बंद कर देंगे, तो बाकी के दो में विद्युत धारा का क्या रहेगा, फ्लो जो है वो बना रहेगा और यहाँ पर वोल्टेज सब पर समान रहेगा। इसीलिए आप एक ही परिपथ से सभी उपकरणों को जोड़ सकते हैं, जिसको चाहे उसको चालू रख सकते हैं, जिसको चाहे उसको बंद रख सकते हैं। और जो समांतर संयोजन में होता है उसमें तुल्य प्रतिरोध सभी प्रतिरोधों के योग से क्या होता है, कम होता है, इसलिए आर्थिक दृष्टि से भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण होता है। अब अगर हम बात करते हैं श्रेणी कॉम्बिनेशन की, तो दीपावली के अवसर पर या शादी विवाह में जो लड़ियाँ होती हैं, सीरीज होती हैं, दरअसल वो श्रेणी क्रम में ही क्या होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं। इसी वजह से अगर सीरीज का एक बल्ब भी खराब हो जाए तो पूरा का पूरा परिपथ या पूरी पूरी सीरीज क्या होती है, खराब हो जाती है। साथ ही यहाँ पर याद रखें कि जो फ्यूज तार होता है, राइट, जब हम परिपथ पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको फ्यूज तार के बारे में बताऊंगा, राइट। दरअसल हमारे घर के सभी उपकरण जो है अच्छे से कार्य कर सकें और खराब जो है विद्युत धारा आने पर या विद्युत लघु पतन हो जाए या ओवरलोड हो जाए, उस स्थिति में खराब ना हो तो फ्यूज तार का इस्तेमाल करते हैं। और फ्यूज तार भी किस में जोड़ा जाता है, ये श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो आज के लिए हमने जो है प्रतिरोधों के बारे में या एक तरीके से विद्युत के बारे में जो बेसिक चीज़ें हैं वो बहुत ही अच्छे से पढ़ी हैं। अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।